नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है हमारा वो है Resistance के ऊपर, क्योंकि देखिए जब हमारे भाई कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई भी सर्किट बनाते हैं तो वहाँ पर जो है उनको अच्छे से अच्छा Resistance यूज करना होता है, क्योंकि वो अपने सर्किट जो लंबे समय तक के लिए चलाना चाहते हैं। तो दोस्तों मेरे पास जितना भी एक्सपीरियंस है, यानी कि 10 से 15 साल का मेरे पास जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का एक्सपीरियंस है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा और वीडियो में आगे भी मैं आपको बताता रहूंगा। आपने मेरी सारी वीडियो में देखा होगा, जितना भी दोस्तों वीडियो में मैं आपको बताता हूं वो हमेशा जो है वो मेरा प्रैक्टिकली होता है। पहले मैंने जो भी प्रैक्टिकल करा हुआ है या जो भी मैंने एक्सपीरियंस लिया हुआ है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो यहाँ पर आपको मार्केट के अंदर कुछ इस तरीके से Resistance का जो है पैकेट मिल जाता है। तो ये Resistance का पैकेट आपको बहुत ही सस्ते के अंदर मिल जाता है। यहाँ पर ये 500 या 1000 पीस का आपको मिल जाता है। और वहीं पर कुछ जो है आपको 500 और 1000 पीस का इस तरीके से इस Resistance का आपको डब्बा मिल जाता है, जो हमारा गत्ते के अंदर आता है, जो खाकी कलर का गत्ता होता है उस तरीके से ये बॉक्स के अंदर आता है। तो ये Resistance हमारी ब्लू कलर के अंदर होती है, ये हमारी येलो कलर के अंदर होती है। अब देखिए मैं इन दोनों Resistance को आपको दिखाता हूँ। देखिए ये हमारी इस पैकेट के अंदर Resistance आती है और ये वाली हमारी इसके अंदर आती है। देखिए सबसे पहला इसके अंदर होता है पिनों का साइज। यहाँ पर देखिए इसकी जो पिन है वो बहुत ही हल्की होती है और इसकी बहुत मजबूत होती है। और दूसरा होता है देखिए इसके पिनों का जो साइज है वो भी देखिए काफी बड़ा होता है। अब देखिए दोस्तों मैं इसके अंदर आपको टेस्टिंग भी करके दिखाऊंगा कि दोनों Resistance में आपको क्या अंतर मिलता है। देखिए अगर इस पैकेट में से मैं 10 Resistance निकालूंगा तो 10 में से सिर्फ 2 या 3 ही Resistance की जो वैल्यू होगी वो 100 होगी। और यहाँ पर अगर मैं इस Resistance की वैल्यू चेक करता हूँ तो यहाँ पर कम से कम अगर 10 Resistance में से तो यहाँ पर आपकी 5 से 6 Resistance जो है वो 99 ओम से दिखाएगी। यानी कि इस पैकेट के अंदर जो Resistance होती है उसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पर ऊपर नीचे होती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप नीले कलर की जो Resistance लेते हो ये ओरिजिनल Resistance होती है। यहाँ पर आपको वैल्यू जो है बहुत कम इधर उधर देखने के लिए मिलती है, क्योंकि देखिए जब कोई आप अपना सर्किट बनाते हो तो वहां पर आपको यही देखना होता है कि Resistance जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा वैल्यू का लगा हो और जो वैल्यू उसके ऊपर लिखी हुई है वो उतने वैल्यू में काम करे। अब देखिए मैं यहाँ पर आपको ये Resistance चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मल्टीमीटर मैंने 200 की ओम्स के ऊपर रख दिया है। अब देखिए सबसे पहले जो हमारे local पैकेट के अंदर Resistance आता है मैं इसको आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो Resistance ओम्स का अगर कभी भी होता है तो उसके ऊपर हाथ ना लगाएं। अगर मैं दोनों हाथ इस तरीके से लगा दूंगा तो हमारे हाथ की भी जो रीडिंग है वो आ जाएगी। अब देखिए मैं यहाँ पर जब इस Resistance को चेक करता हूँ तो इस Resistance में इस तरीके से रख लेता हूँ यहाँ पर। अब देखिए इस Resistance का जो कैलकुलेशन है वो है 98.3 ओम्स, यानी कि अट्ठानवे थ्री पॉइंट, यानी कि यहाँ पर देखिए 98.3 ओम्स का जो इसका कैलकुलेशन आ रहा है, ये देखिए यहाँ पर देखिए 43 इस तरीके से इसका कैलकुलेशन आ रहा है। यानी कि ये Resistance हमारी इस local वाले पैकेट में से है, यानी कि इसके अंदर दो, दो से डेढ़ पॉइंट जो है वो कम है।
अब यहाँ पर यही मैं नीले कलर की जो resistance है इसको ले लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इस resistance को जब चेक करता हूँ तो इस resistance का जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है हंड्रेड पॉइंट देखिए नाइन्टी नाइन पॉइंट एट और नाइन के आसपास, यानी कि इसका जो वैल्यू है वो सिर्फ एक ही पॉइंट कम है यहाँ पर, लेकिन इस resistance के पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा कम है। तो यहाँ पर इस तरीके से जो है अगर आप इसमें से 10 resistance चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक या दो ही resistance में वैल्यू कम मिलेगी, लेकिन अगर आप यहाँ से 10 resistance लेते हैं तो यहाँ पर आपको हर resistance की वैल्यू अलग मिलेगी। अगर आप कभी भी कोई अपना बढ़िया से बढ़िया सर्किट बनाना चाहते हैं तो वहाँ पर आप नीले कलर की जो resistance आती है ओरिजिनल resistance, उसका ही यूज करें। हाँ, ये नहीं है कि बहुत से भाई ये भी कमेंट करेंगे कि ज़रूरी नहीं है कि सर नीला ही resistance अच्छा हो। देखिए resistance की जो पैकिंग है वो खुद बता देती है कि resistance जो है हमारी वो कौन से क्वालिटी की है। अब देखिए इसकी पैकिंग देखिए किस तरीके से है और इस वाले resistance की जो पैकिंग है वो देखिए किस तरीके से है। तो दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों ये जो मैंने आपको कलर का जो प्रैक्टिकल दिखाया ये सिर्फ क्वार्टर वाट की resistance के लिए है। अगर आपको पाँच वाट या वन वाट या टू वाट का resistance प्रैक्टिकल वीडियो चाहिए तो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि वहां पर मैं अगली वीडियो या आने वाली वीडियो में इसकी जानकारी आपको ज़रूर दूंगा। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें।